जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपको kp study point YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Territorial Army भर्ती के बारे में। आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था कि TA Army का रैली कब से शुरू किया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप भी TA Army का इंतजार कर रहे हैं तो आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे इस भर्ती की रैली डेट के बारे में, और साथ ही साथ आप सभी को इसकी कंप्लीट जानकारी भी बताएंगे, जैसे कि एज लिमिट इसमें क्या रहता है, हाइट इसमें कितना मांगा जाता है, क्वालिफिकेशन क्या रहता है। तो अगर आप भी Territorial Army भर्ती में जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे बात करें भर्ती की कंप्लीट डिटेल्स की, तो आप सभी को बता दें इसमें जो आपका पोस्ट रहने वाला है वह सोल्जर जीडी का रहेगा, ट्रेड्समैन का एंड क्लर्क का पोस्ट रहने वाला है। अब यहाँ पे कितना पोस्ट रहेगा इसके बारे में जानकारी नहीं दिया जाता है। आप सभी को पता है इंडियन आर्मी का रैली हो या TA Army का रैली हो, इसमें पोस्ट की संख्या नहीं बताया जाता है। इसके बाद एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो आप सभी को बता दें इसमें जो आपका एप्लीकेशन फ़ी है एक भी रुपया नहीं लगेगा, क्योंकि इसमें इसमें किसी भी प्रकार के ऑनलाइन या ऑफलाइन जो है फॉर्म अप्लाई नहीं करना पड़ता है। ये डायरेक्ट रैली होता है, आपको रैली लोकेशन पर अपने डॉक्यूमेंट के साथ जाना पड़ता है। तो ये जो है आपका डायरेक्ट रैली होने वाला है। इसके बाद एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम अठारह वर्ष अगर आपका एज हो चुका है तो आप इस भर्ती के रैली में भाग ले सकते हैं, और मैक्सिमम जो है इसमें बयालीस वर्ष रखा गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। इसके बाद यहाँ पे आप सभी को बता दें इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो सोल्जर जीडी के लिए अगर आप रैली देखना चाहते हैं तो क्लास टेंथ पास आउट होना चाहिए 45% मार्क्स के साथ, और 33% आपका प्रत्येक सब्जेक्ट में होना चाहिए। दोस्तों अगर आपके क्लास टेंथ में 45% मार्क्स नहीं है या 33% प्रत्येक सब्जेक्ट में नहीं है, तो अगर आप सभी सिंपली जो है पास या क्वालिफाइड है ट्वेल्थ क्लास, तो आप सभी इसका फॉर्म यानी कि इस भर्ती रैली में भाग ले सकते हैं। काफ़ी स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनका टेंथ में जो है कम नंबर होता है, तो अगर आपका भी टेंथ में 33% से कम नंबर है प्रत्येक सब्जेक्ट में, तो आप सभी अगर ट्वेल्थ पास है तो इस भर्ती में भाग ले सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आप सभी को बता दें यहाँ पे क्लर्क की जो आपका वैकेंसी है इसमें ट्वेल्थ पास होना चाहिए 60% मार्क्स के साथ, और 50% प्रत्येक सब्जेक्ट में होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों आप सभी को बता दें ट्रेड्समैन का जो वैकेंसी है इसमें टेंथ पास आपका होना आवश्यक है। अगर आप सिंपली टेंथ पास है तो ट्रेड्समैन भर्ती में जा सकते हैं, किसी भी प्रकार के परसेंटेज की इसमें मांग नहीं किया जाता है। इसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट की बात करें तो दोस्तों डॉक्यूमेंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यही डॉक्यूमेंट आपको लेकर जो है रैली लोकेशन पर जाना पड़ता है। तो यहाँ पे एजुकेशनल सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना होगा टेंथ एंड ट्वेल्थ का, उसके बाद आधार कार्ड, उसके बाद पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, इसके अलावा mobile number and email ID आपसे मांगा जाएगा। इसके अलावा caste certificate, domicile, date of birth, character, affidavit, unmarried, और अगर एनसीसीसी सर्टिफिकेट है तो आप ले जा सकते हैं, क्योंकि इससे पाँच से दस परसेंट जो है आपको छूट मिल जाएगा। इसके अलावा स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है तो भी आप लेकर जा सकते हैं, क्योंकि इससे कुछ बेनिफिट आपको मिलेगा।
अगर नहीं है तो आप सभी इतना डॉक्यूमेंट जो है लेकर जाइएगा। इसके बाद दोस्तों आप सभी को बता दें इस भर्ती में आप भाग कैसे ले सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया है कि ये डायरेक्ट रैली होता है, इसमें किसी भी प्रकार के फॉर्म अप्लाई करने की आवश्यकता नहीं होता है, डायरेक्ट आपको रैली लोकेशन पर जाना पड़ता है। इसके सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सबसे पहले आपका फिजिकल टेस्ट होगा। फिजिकल टेस्ट में सबसे पहले आपका पीईटी होगा यानी कि रनिंग होगा। उसके बाद आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा जिसमें आपका हाइट, वेट और चेस्ट मापा जाएगा। उसके बाद आपका मेडिकल होगा, रिटन होगा, डॉक्यूमेंट होगा और फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। इसके बाद दोस्तों पीईटी की बात करें तो पीईटी में आपका 1.6 किलोमीटर का रनिंग होगा जो कि 5 मिनट 30 सेकंड से लेकर 5 मिनट 45 सेकंड तक जो है आपको मैक्सिमम समय दिया जाता है। चेस्ट 80 से 85 और पुशअप्स जो है 10 आपसे कराया जाएगा और जिग जैग पाथ पर जी चलाया जाता है। इसके अलावा दोस्तों बात करें पीएसटी की तो आपका जो है इसमें हाइट जो है 160 सेंटीमीटर है और यहाँ पे जो है वेट जो है अकॉर्डिंग टू हाइट के अकॉर्डिंग जो है मापा जाएगा। दोस्तों आप सभी को बता दें ये पीईटी के अंतर्गत आता है, जो आपका यहाँ पे पीएसटी के अंतर्गत जो है आपका हाइट आता है और पीईटी के अंतर्गत आप सभी को बता दें आपका रनिंग जो है कराया जाता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करें जोन वाइज जो है वैकेंसी के बारे में, यानी कि जोन वाइज कौन से स्टेट कौन से जोन में आते हैं, तो आप सभी को बता दें इसका जो रैली होता है वह जोन वाइज होता है। अलग अलग जोन का अलग अलग लोकेशन पर जो है अलग अलग डेट को रैली कंडक्ट कराया जाता है। तो आपको जो है अगर आप TA Army में जाना चाहते हैं तो आपका कौन सा जोन है इसके बारे में जानना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जोन वन के अंतर्गत जो भी स्टेट है उसका नाम आप सभी देख सकते हैं, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पंजाब और यहाँ पे दिल्ली एंड चंडीगढ़, ये सभी स्टेट और केंद्र शासित प्रदेश जो है आपका जोन वन के अंतर्गत आता है। जोन टू के अंतर्गत बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, झारखंड एंड छत्तीसगढ़, ये जोन टू के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा जोन थ्री की बात करें तो असम, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा, नागालैंड, सिक्किम, वेस्ट बंगाल, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, अंडमान निकोबार आइसलैंड, ये जोन थ्री के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा जोन फोर की बात करें तो इसमें आपका जो है साउथ के जितने भी स्टेट है जैसे कि आंध्र प्रदेश, गुजरात, केरला, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, राजस्थान, कर्नाटका और दादर एंड नागर हवेली, गोवा, दमन दीव, लक्षद्वीप एंड पुदुचेरी, ये सभी जो स्टेट और केंद्र शासित प्रदेश है ये जोन फोर के अंतर्गत आते हैं। तो आप कौन से जोन के अंतर्गत आते हैं आपको ये जानना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पे रैली की बात करें तो दोस्तों आप सभी को बता दें आपका रैली जो है जून मंथ में शुरू होने वाला है और यहाँ पे जो आपका फर्स्ट जोन की जो रैली है वह थर्ड जून से लेकर 9 अगस्त 2022 तक कंडक्ट होगा। सेकेंड जोन की बात करें तो 21 अगस्त 2022 से लेकर 7 अक्टूबर 2022 तक कंडक्ट होगा। थर्ड जोन की बात करें तो 11 अक्टूबर 2022 से लेकर 10 दिसंबर 2022 तक कंडक्ट होगा। और फोर्थ जोन की बात करें तो 7 जनवरी 2023 से लेकर थर्ड मार्च 2023 तक कंडक्ट होगा। और इसके अंतर्गत जो है आप सभी को बता दें सोल्जर, जीडी, क्लर्क, ट्रेड्समैन सभी कैंडिडेट जो है भाग ले सकते हैं।
जिस भी कैटेगरी में आप जाना चाहते हैं। और इसमें आपका रनिंग होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फिजिकल टेस्ट जो है कंडक्ट कराया जाएगा। दोस्तों आप सभी को बता दें, आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट के माइंड में ये सवाल आ रहा होगा कि मान लीजिए अगर मेरा फर्स्ट जोन है तो आखिर जाना कहाँ पे है, क्योंकि रैली लोकेशन के बारे में काफ़ी सारे स्टूडेंट का सवाल पिछले वीडियो में भी आया था। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, अभी जो है आपका रैली लोकेशन जो है कहाँ पर है इसके बारे में जानकारी नहीं दिया गया है। तो रैली लोकेशन आप सभी को पता है जून में होने वाला है, तो मई मंथ में जो है, मई मंथ के मिड वीक तक जो है जब इसका फुल नोटिफिकेशन आएगा तो उसमें आपका रैली लोकेशन के बारे में पता चल जाएगा कि आपको कहाँ पर जाना है अपने डॉक्यूमेंट लेकर। तो रैली लोकेशन के बारे में अभी आपको हम नहीं बता सकते हैं क्योंकि इसके बारे में अभी जानकारी नहीं दिया गया है। मई 2022 में रैली लोकेशन के बारे में आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों जैसे ही इसका फुल नोटिफिकेशन आता है आप सभी को हम बता देंगे कि आपको कहां पर जाना है। और आप सभी को पता है कि काफ़ी दिनों से 2019 से ही 2019 में ही इसका लास्ट वैकेंसी आया था, उसके बाद अभी तक कोई भी भर्ती जारी नहीं किया गया था। इसके पीछे कारण आप सभी को पता है कोविड नाइन्टीन है, जिस कारण से जो है TA Army का रैली कंडक्ट नहीं कराया जा रहा था। तो दोस्तों I hope आप सभी समझ गए होंगे और यहाँ पे आप सभी अपने जो जोन है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पे आप अपना स्टेट भी देख सकते हैं कि आपका जोन आप किस स्टेट से हैं और कौन से जोन है आपका, यहाँ पे आप सभी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं तो इसे भी आप सभी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। व्हाट्सअप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलेगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।